हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel exchange twenty two prediction में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फैंटेसी के अंदर जो हमारा Fund Management या हम बोलते हैं ना कि इन्वेस्टमेंट का जो एक कोटा होता है वो हम कैसे निर्धारित करें, ठीक है ना। इसको आपको मैं विद एग्जांपल बताने वाला हूँ और साथ ही साथ एक जो विनिंग स्ट्रिक जो बहुत सारे यूज़र होते हैं या बहुत सारे हम लोग देखते हैं जो कि फैंटेसी के अंदर लगातार प्रॉफिट में रहते हैं। अगर वो दस दिन प्ले करते हैं तो वो आठ दिन विन करते हैं और जो दो दिन का लॉस होता है वो भी रिकवर हो जाता है, मतलब वो उस लॉस को काउंट ही नहीं करते हैं, है ना। तो इतना प्रॉफिट कमा लेते हैं। अगर हम दस मैच को लेके चलें कि दस मैच में वो जो है वो जितना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो जो आठ मैच अगर वो विन करते हैं और दो लॉस में भी जाते हैं तो भी वो उनका जो प्रॉफिट इतना रहता है कि उनका टेन आउट ऑफ टेन जो है वो प्रॉफिट निकल जाता है। सो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों टेलीग्राम चैनल है, इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना एंड साथ ही साथ दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और Exchange22 एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको टेलीग्राम में प्रत्येक एक जगह मिल जाएगा और यूट्यूब चैनल पे भी आपको इसका लिंक देखने को मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट जो पिन करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर भी बहुत सारे फ़ायदे, आपका twenty eight percent G S T नहीं लगता इस एप्लीकेशन पे, ठीक है ना। और साथ ही साथ दोस्तों लिंक से डाउनलोड करते हो तो आपको जो के वाई सी होने पर एक्स्ट्रा रिवार्ड भी मिलने वाला है। अगर हम बात करें एक्स्ट्रा रिवार्ड की तो सौ रुपये आपको जो है वो डिपॉजिट सेक्शन में देखने को मिलेगा। और अगर आप एक हज़ार रुपये तक का डिपॉजिट करते हो ना तो एक्स्ट्रा दो सौ रुपये आपको और मिलेगा डिपॉजिट सेक्शन के अंदर, प्लस आपको पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा। तो जैसे ही आप साइन अप वगैरह कर लेते हो और अपना के वाई सी पूरा करके एक हज़ार का अगर डिपॉजिट करते हो तो आपको डिपॉजिट सेक्शन में तेरह सौ रुपये देखने को मिलेंगे, तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे और पाँच सौ रुपये बोनस सेक्शन में, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इस एप्लीकेशन पे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं वीडियो में। अब दोस्तों हमारा मेन मुद्दा जो रहने वाला है ना वो रहने वाला है कि बहुत सारे यूज़र्स जो है प्रॉफिट बनाते हैं ना, लाइक कि लगभग वो प्रॉफिट में ही रहते हैं और एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर लेते हैं एक छोटे टोटल से। लाइक उनके पास अगर दस हज़ार रुपये भी होते हैं ना, दस हज़ार रुपये भी होते तो विदाउट एनी रिस्क महीने का जो उस दस हज़ार को जो है वो बीस हज़ार रुपये में कन्वर्ट कर लेते हैं। सो क्या कुछ चीज़ें अप्लाई करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर मैं आपको बताऊं, आपको कम से कम देखो बजट जो है दस मैच का लेकर चलना है। अगर आपके पास सपोज that दस हज़ार रुपये है तो फर्स्ट डे अगर आपको रिदम लेना है ना, रिदम पकड़ना है तो आपको पहले यूज़ थ्रू होना पड़ेगा। तो आप सौ रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है ना, हंड्रेड रुपीज़ से। अब देखो हमने एक ग्राफिक स्ट्रेटजी बनाई थी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कोई प्लेयर है, जैसे एक्सचेंज में हम सिर्फ एक प्लेयर को ट्रेड करके प्रॉफिट बना सकते हैं सिंपल वे में बाय सेल करके। अब जैसे कोई प्लेयर का अगर आपने पीछा कर लिया सेल से कि आपको उसको सेल ही करना, तो वो अगर पाँच मैच तक उसको आप सेल करोगे तो आप सौ, तीन सौ, नौ सौ और सत्ताईस सौ ऐसा करके चलोगे ना। बट एन एवरेज इसमें भी आपको सिर्फ एक प्लेयर का पीछा करके चलना है। इसमें देखो प्रॉफिट क्या है और लॉस क्या है। अब इसकी एक चीज़ है कि आपको वेट बहुत ज़्यादा दिन करना पड़ेगा। अगर वो सेम प्लेयर को हम पकड़ के चलेंगे, अब जैसे कि उसकी टीम का मैच आज हुआ है तो नेक्स्ट मैच अगर कोई लीग है तो उसका हो सकता है कि तीन दिन बाद में हो या पाँच दिन बाद में हो, है ना, तो ऐसे करके अगर उसका पाँचों मैच तक जाओगे तो आपको महीना लग जाएगा, एक महीने से बीस से पच्चीस दिन या पूरा एक महीना लग जाएगा। बट हाँ, ग्राफिक स्ट्रेटजी एक सीरीज़ के लिए बढ़िया, अगर पाँच टी ट्वेंटी की सीरीज़ है तो वो देखो लगभग लगभग अगर हम बात करें दस से बारह दिन में ख़त्म हो जाती है, तो उसमें आप प्रॉफिट अच्छा जनरेट कर सकते हो। बट हमें दस से बारह दिन वेट करना ही क्यों है, है ना, हम पर डे इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि अब सबसे पहले Fund Management की अगर हम बात करें कि फ़ंड इंपॉर्टेंट क्यों है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, कोई बंदा है एक अच्छा एनालिसिस करता है, हंड्रेड परसेंट अपना पूरा उसमें एफर्ट लगाता है, आपको कोई बंदा पिक देता है, है ना, तो अच्छे से अच्छा एनालिसिस आप अच्छी मेहनत कर लोगे। अब देखो आपने एनालिसिस किया, एनालिसिस के बेस पे आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो उसमें देखो किसी को कुछ पता नहीं होता, कंफर्मेशन पूरा नहीं होता कि कितने रन्स वो करने वाला है, कैसे आउट होगा, है ना, इस चीज़ का कोई कंफर्मेशन नहीं होता। ये मैं आपको स्पेशली एक्सचेंज के लिए बता रहा हूँ, बाकी अदर एप्लीकेशन के लिए भी मैं लास्ट में बताऊँगा। तो अब देखो खुद प्लेयर को भी नहीं पता, आप एक चीज़ ट्राई करके देख लेना, आप गली क्रिकेट में अगर खेलोगे ना तो आपको भी नहीं पता कि आप कितने रन बनाओगे, है ना। तो वही चीज़ होती है, ये तो सीरियस मैचेस होते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्राउड होता है, प्रेशर होता है, पिच भी देखनी पड़ती है, सब कुछ होता है। तो आप जैसे एनालिसिस करते हो, अगर आपने 99% एफर्ट भी डाला है ना, अगर एक परसेंट आपका लक ख़राब है तो आपका मैच गया, ये तो हो गई लक की बात। बट Fund Management की अगर हम बात करें, जैसे कि अभी मैंने आपको बात की थी कि टेन के हमारे पास है, आपने आज रिदम पकड़ने के लिए सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किए कोई प्लेयर पे, ठीक है ना, कोई प्लेयर पे या कोई मैच पे, है ना, जिस मैच पे किया। अब आपने उस मैच पे सौ इन्वेस्टमेंट किया, अगर सपोज it आप हार गए, अब एक्सचेंज की एक खास बात भी है, अगर वो प्लेयर सेल कर रहे हो आप, अगर उसने डबल पॉइंट कर दिया तब लॉस होगा, अगर वो रेट के इक्वल आ गया तो आपका हो सकता है कि रिटर्न वापस आ जाए। तो ये भी एक प्रॉफिटेबल चीज़ इसमें रहती है कि आपका टोटल लॉस नहीं होता। अगर आप कोई लीग्स वगैरह लगाते हो सौ रुपये वाली, तो उसमें या तो आप जीतोगे या आपका ओपोनेंट जीतेगा, बहुत कम चांसेस होते हैं कि रैंक क्लैश होता है, तो वो चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखना। तो इसमें ये प्रॉफिट है कि आपका अगर वो प्लेयर जल्दी आउट हो गया सेल में तो प्रॉफिट, अगर अपने जितने में आपने बाय किया उसके इक्वल रहा तो नो लॉस नो प्रॉफिट, अगर कुछ ऊपर पॉइंट दे दिया थोड़ा बहुत लॉस होगा, बाकी वापस आ जाएगा ना, ये चीज़ होती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जैसे फर्स्ट मैच है, आज से आपने स्टार्ट किया सौ रुपये से आपने लॉस कर दिया, अब आपको उस प्लेयर पे जिस पे आपने ट्रेड किया अब उसका पीछा नहीं करना, आपको नेक्स्ट मैच जो भी आप, आपका टारगेट मैच है नेक्स्ट नेक्स्ट डे या उसके उसी दिन दूसरा मैच आपने कोई टारगेट किया, उस मैच के तीन चार घंटे बाद जो मैच होने वाला है तो उसमें आपको तीन सौ रुपये लगाना है। अब ये चीज़ देखो कैसे अप्लाई करनी है आपको बताता हूँ। देखो आप कभी भी एन एवरेज ट्राई करके देख लेना, जो अच्छे से अच्छा एनालिसिस करेगा या अच्छे अपने प्रेडिक्शन निकालेगा ना, उसका एक रेशियो होता है कि वो दस में से इवन छः से सात बार तो विन करता ही करता है, छः से सात बार तो वो विन करेगा ही करेगा। एटलीस्ट ऐसा बंदा भी होगा ना कि दस में से दो बार तो वो जीतता ही होगा ना, दो या तीन बार तो वो कोई ना कोई मैच में तो प्रॉफिट कमाएगा ही कमाएगा। अब जैसे मेरा है, मैं दस में से सात मैच की कैपेबिलिटी रखता हूँ कि मैं प्रॉफिट करवा सकता हूँ, ज़्यादा नहीं बोलता, कई बार तो अच्छे प्रॉफिट भी निकल जाते हैं, बट अगर एक लॉस हो गया, दो विन हो गया ना, तो हमारा रेशियो क्या हो गया, दो के बराबर एक, मतलब दो जीत के हम एक हार रहे हैं, है ना। अगर जैसे हम पहला हार गए सौ रुपये वाला तो फिर हम तीन सौ लगाएंगे तो तीन सौ का हो सकता है छः सौ हो जाए या पाँच सौ हो जाए, जितना भी हो जाए। तो अगर तीन सौ प्लस सौ, चार सौ का हमने इन्वेस्टमेंट किया और पाँच सौ अगर विन करते हैं तो सौ रुपये फिर हम प्रॉफिट में आ जाएंगे। तो आपको इस प्रकार से ये ट्राई करना। अगर एक दिन में तीन मैच है तो फर्स्ट मैच में अगर आपका लॉस हो जाता है तो आप सौ रुपये से ट्राई करो और सेकंड में फिर तीन सौ लगाओ मैच में, फिर नौ सौ लगाओ। आपको मैच के हिसाब से चलना है, एक ना एक में सब जीतोगे ईजिली। ये चीज़ मैंने बहुत बार ट्राई की। अब इसमें Fund Management इसी को ही बोलते हैं, वो यूज़र ऐसे ही जीतते हैं, ऐसा नहीं है कि वो हार जाते हैं, वो अपना बैकअप रेडी रखते हैं कि दस मैच का हम बैकअप रेडी रखेंगे, सौ, तीन सौ, नौ सौ, सत्ताईस सौ, इस प्रकार से आपका जो पीछे का लॉस होता है वो भी कवर हो जाएगा और आप, आप में कॉन्फिडेंस भी आएगा। अगर आप रिदम पकड़ोगे ना, पहले दिन ही अगर आप दस हज़ार में से पाँच हज़ार लगा दोगे तो फिर आप लॉस में चले जाते हो, तो आपको कॉन्फिडेंस वही लूज़ हो जाता है और आप जो डीमोटिवेट हो जाते हो। तो आप इस प्रकार से चल सकते हो। लीग्स के बारे में बात करूँ, सेम टू सेम जो ये लीग्स वगैरह हम अदर एप्लीकेशन जो होती है ना, जिसमें कि हेड टू हेड वगैरह हम खेलते हैं ओपोनेंट के हिसाब से, ये आप मार्केट में भी अप्लाई कर सकते हो, सौ, तीन सौ, नौ सौ वाला। तो इस हिसाब से आप प्रॉफिट बना सकते हो। तो इसी को, इसी चीज़ पे मैं आपको ये स्पेशली वीडियो बनाने कर समझाने वाला था और इसको हम जो आगे कंटिन्यू भी करने वाले हैं, है ना, कि आज हमने पाँच सौ का इन्वेस्टमेंट किया, फिर हम पंद्रह सौ करेंगे, फिर पैंतालीस सौ करेंगे, ये मैच को लेकर चलेंगे। आपको सबसे पहले ये फर्स्ट वीडियो बना के मैंने ये समझाया, बाकी एक जो विद एग्जाम्पल की मैंने बात की है वो आपको मैं मैचेस के अकॉर्डिंग समझाने वाला हूँ कि हम एक प्लेयर का पीछा नहीं करेंगे, अब हम मैच वाइज चलेंगे कि इस मैच में हमने इतना लगाया, फिर इतना लगाएंगे, फिर इतना लगाएंगे। अगर किसी का प्रॉफिट भी हो जाता है तो अपने हिसाब से चल सकता है, जैसे सौ लगाया दो सौ प्रॉफिट, मतलब दो सौ रिटर्न आया, सौ प्रॉफिट हो गया, तो फिर आप नेक्स्ट में भी सौ या डेढ़ सौ लगा सकते हो। जो आपका प्रॉफिट आया ना उसको आधा हिस्सा लगा सकते हो, सौ आपने पहले लगाया था पचास और लगा के डेढ़ सौ भी कर सकते हो, है ना, उस हिसाब से चल सकते हो। तो विद एग्जाम्पल आपको मैं नेक्स्ट मैचेस के जो प्रेडिक्शन वीडियो दूंगा उसमें आपको समझा दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक ज़रूर करना। बाकी देखो अभी अच्छे मैचेस नहीं है, मैं उन्हीं का वेट कर रहा हूँ। अभी जो हमने कल W B B, sorry Big Bash League का जो मैच खेला उसमें प्रॉफिट नहीं हुआ, बट वुमेन वाले में हरमनप्रीत कौर को सेल किया, उसमें हमारा प्रॉफिट हो गया। अब मैं आपको वुमेंस और मेंस के जो एक ट्राइड, जो एक चीज़ होती है ना कि क्या डिफरेंस होता है, लाइक मेंस वाले में अगर लॉस होता है थोड़ा सा घबराहट भी होती है कि यार इसमें टफ कंपटीशन होता है, और वुमेंस वाले में थोड़ा ईजी होता है। सो उसका भी एक एग्जांपल देके मैं आपको समझाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।